Hello everyone, welcome to Vidyashri Acedemy. I hope you are doing well. हम पढ़ने वाले हैं आज 15 मार्च का करंट अफेयर। स्टार्ट करते हैं आज के थॉट से। गौतम बुद्ध जी ने कहा है, परिवर्तन ही प्रकृति का नियम है, इसलिए जो पीछे छूट गया उसका शोक मनाने की जगह जो आपके पास है उसका आनंद उठाना सीखे। और आज से पटवारी के एग्ज़ाम शुरू हो गए हैं, तो जिनका भी एग्ज़ाम है उन सभी के लिए wish you all the best. I hope आप सभी का एग्ज़ाम बहुत अच्छा जाएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है आज का, चक्रवात फेडी से कौन सा देश प्रभावित हुआ है? यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा मलावी। मलावी देश अफ्रीकी महाद्वीप का एक देश है जो जहाँ पर चक्रवात फेडी आया है और जिस जिसके कारण वहाँ पर बहुत अधिक जनधन की हानि हुई है, लगभग सौ लोगों की मौत हो चुकी है। तो आपको याद रखना पड़ेगा कि चक्रवात फेडी का संबंध कहाँ से है, तो अफ्रीकी महाद्वीप के मलावी देश से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीन का मुकाबला करने के लिए परमाणु पनडुब्बी साझेदारी ऑकस योजना किसके द्वारा प्रारंभ की गई है? तो ऑकस ये एक समूह है ए यू के यू एस, जिसमें ए यू से होगा ऑस्ट्रेलिया, यहाँ पर यू के और एस फॉर होगा यू एस ए। तो के से ब्रिटेन मीन्स you के याद रखना है और यू एस ए मतलब अमेरिका। तो ऑस्ट्रेलिया, यूके, अमेरिका का जो ये संगठन है ये क्यों बनाया गया है? तो जो ऑकस बनाने का उद्देश्य है वो इंडो इंडो पैसिफिक रीजन में चीन को काउंटर बैलेंस करने के लिए इसका निर्माण किया गया है। तो याद रखिएगा कि चीन का मुकाबला करने के लिए परमाणु पनडुब्बी साझेदारी ऑकस योजना ऑस्ट्रेलिया, यूके और अमेरिका के द्वारा प्रारंभ की गई है। जैसे ऑकस एक समूह है, वैसे ही आपने क्वाड का नाम सुना होगा। तो क्वाड में कौन-कौन से देश हैं ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे। एक और समूह है जिसे आपको याद रखना है वो है I two U two. I two U two का फुल फॉर्म क्या है? तो आई से आएगा India, you for USA, फिर आई से इजराइल और यू से यूएई। भारत, यूएसए, इजराइल और यूए, यूएई का जो समूह है वो है I two U two. Next question है, तीसरा बहुपक्षीय समुद्री अभ्यास ला पारोस का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो ये हिंद महासागर में ये समुद्री एक्सरसाइज है जो बहुपक्षीय अभ्यास मतलब बहुत सारे देशों के द्वारा इसमें भाग लिया जाएगा। तो इसका आयोजन कहाँ पर किया जा रहा है? हिंद महासागर में किया जा रहा है और जिसमें आईएनएस सह्याद्री और आईएनएस ज्योति की भागीदारी होगी। एक क्वेश्चन पूछा गया है काफ़ी एग्जाम में कि जो अटलांटिक महासागर है इसका आकार किस अल्फ़ाबेट के जैसा दिखाई देता है? तो याद रखिएगा कि अटलांटिक महासागर एस आकृति का दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सबसे कम विकसित देश लीस्ट डेवलपमेंट कंट्री का पांचवा संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? तो लीस्ट डेवलपमेंट कंट्री से क्या मतलब है कि जिन देशों का विकास बहुत अधिक नहीं हो पाया है तो ऐसे देशों में छियालीस देश शामिल हैं एलडीसी के अंतर्गत, जिसमें एलडीसी फाइव का जो आयोजन है ये कहाँ पर किया गया है? दोहा कतर में किया गया है। फिर आपने एक दोहा का जो दोहा समझौता का भी नाम सुना होगा, तो यहाँ पर जो दोहा के जो यहाँ पर लक्ष्य रखे गए हैं, जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, तो 10 वर्ष के अंतर्गत इसकी प्राप्ति का लक्ष्य रखा गया है। और जो यहाँ पर एल डी सी फाइव हैं, इसमें टोटल 46 जो देश हैं पिछड़े हुए वो शामिल हैं। और इसकी जो टैगलाइन रखी गई है, आदर्श वाक्य रखा गया है, वो रखा गया है संभावना से समृद्धि तक। तो आपको याद रखना है कि एलडीसी क्या है, लीस्ट डेवलपमेंट कंट्री। इसका सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है दोहा कतर में। बात सस्टेनेबल सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, सतत विकास लक्ष्य की आई है, तो आपको पता होना चाहिए कि 2015 से लेकर 2030 तक 17 लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा अपनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने, ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है। भारत ने ऑस्ट्रेलिया को दो एक से हराकर बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी 2022-23 जीती है। यह ट्रॉफी पहली बार कब आयोजित की गई? तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि जो बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी है ये 2023 में कौन कौन से देशों के बीच में हुई है? तो ये भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में हुई है। कहाँ पर इसका आयोजन किया गया है? तो इसका आयोजन अहमदाबाद गुजरात में किया गया है। और इस वर्ष इस ट्रॉफी का विजेता है हमारा प्यारा भारत। ऑस्ट्रेलिया को दो एक से इसको हराया, दो ज़ीरो से इसको हराया गया है, दो एक से हराया गया है। तो ये आपको याद रखना है। और लगातार चार बार जो है अभी भारत ही इस ट्रॉफी का विनर रहा, रहा है। तो पहली बार इस ट्रॉफी का आयोजन किया गया था 1996-1997 में, तो ये आपको याद रखना है। I hope आपको ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि दो अंतर्राष्ट्रीय टीमों से खेलने वाला दूसरा एकमात्र क्रिकेटर कौन है, तो वो होगा गैरी बैलेंस। गैरी बैलेंस जो है तो ये बैलेंस बनाकर चलते हैं। इन्होंने ऑस्ट्रेलिया सॉरी इंग्लैंड और जिम्बाब्वे दोनों की तरफ से खेला है, तो ये क्वेश्चन आपको याद रखना है। तो आप देख सकते हैं गावस्कर ट्रॉफी में भारत का दबदबा। अब कैसे दबदबा है, तो 2016 से लेकर आप देख सकते हैं 2016, 17, 18, 19, 20, 21 और 22, 23 में भारत ने ही इस ट्रॉफी को जीता है। 2022-23 में भारत जो है वो दो ज़ीरो से आगे रहा है, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुपर बग के खिलाफ नए जीवाणु रोधी अणु I I T R zero zero six nine three की खोज की है, तो किसने इसकी खोज की है? तो क्वेश्चन में ही आंसर है आई I T R.
अब ये आई I T R से आप क्या समझेंगे? तो आई I T R मतलब रुड़की। तो आई I T Roorkee ने जीवाणुरोधी अणु जो है zero zero six nine three की खोज की है, जो क्या होगा, जो जीवाणुओं से लड़ने की क्षमता पैदा करेगा। आपको टारगेट है जो आपको याद रखने पड़ेंगे कि ट्यूबरकुलोसिस को भारत से ख़त्म करने का लक्ष्य 2025 तक रखा है, मलेरिया को 2030 तक रखा है, फाइलेरिया साथ साथ हमें फाइलेरिया को भी ख़त्म करना है, मतलब 2027 तक फाइलेरिया को भारत से मुक्त करने का लक्ष्य रखा गया है और सिकल सेल एनीमिया को 2047 तक लक्ष्य रखा गया है। तो ये सारे टारगेट ईयर आपको याद करने पड़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नितिन गडकरी जी के द्वारा मैथेनॉल से चलने वाली बस को कहाँ से प्रारंभ किया गया है? तो आप जानते हैं कि भारत जो है वो जो फ्यूल है उसको उसको उसके प्यूरिफाइड फॉर्म में कि उससे पोल्यूशन ना हो, उसको करने के लिए बहुत सारे अभियान चला रहा है, चाहे वो कार्बन न्यूट्रल की ओर भारत के बढ़ते कदम हो या फिर एथेनॉल को मिक्स करने की बात हो। तो मेथेनॉल से चलने वाली जो बसें हैं इसका उद्घाटन बेंगलोर से किया गया है। किसने किया है? तो जो परिवहन विकास मंत्री हैं नितिन गडकरी जी के द्वारा बसों का प्रारंभ किया गया है मेथेनॉल से चलने वाली। अब आपसे पूछा जा सकता है कि पेट्रोल में 20 परसेंट एथेनॉल को मिलाने का टारगेट कब तक है, मतलब जो पेट्रोल अभी मिलता है उस उसमें 20 परसेंट जो है वो एथेनॉल आपको मिलेगा। तो इसको मिलाने का जो टारगेट ईयर रखा गया है वो रखा गया है 2025-26 तक। नेशनल बायोफ्यूल पॉलिसी कब आई ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन कहाँ स्थित है? तो एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन जो है वो श्रीनगर में स्थित है और ये बहुत ही सुंदर फूलों का गार्डन होता है। ये आप देख सकते हैं आईआईटी रुड़की। आईआईटी रुड़की ने एक सुपर कंप्यूटर का भी निर्माण किया था, उसका नाम क्या है अगर आपको पता है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। ये है एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन जो बहुत ही सुंदर है। यहाँ पर आपको बहुत सुंदर रंग बिरंगे फूल देखने मिल जाएंगे और ये मेथेनॉल से चलने वाली बस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सबसे बड़ा staff education stock education conclave की मेज़बानी भारत के किस शहर ने की है? तो सबसे बड़ा स्टॉक एजुकेशन कॉन्क्लेव है, इसकी मेज़बानी की है नई दिल्ली में। तो यहाँ पर क्या है, स्टॉक एजुकेशन मतलब यहाँ पर आपको स्टॉक से रिलेटेड जो एजुकेशन है वो प्रोवाइड किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फोर्थ एशियाई खो खो चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? तो खो खो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग ऑसम टाइप का गेम है, मतलब आप समझ गए होंगे कि जो खो खो चैंपियनशिप है ये फोर्थ नंबर की है और इसका आयोजन असम में किया जाएगा। तो ये आज के कुछ महत्वपूर्ण करंट अफेयर के क्वेश्चन थे। आज का क्वेश्चन ऑफ the day है कि रणजी ट्रॉफी 2022 की विजेता टीम और 2023 की विजेता टीम का नाम आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। अब हम कल का करंट अफेयर रिवाइज कर लेते हैं। कल हमने बहुत ही महत्वपूर्ण करंट अफेयर के क्वेश्चन डिस्कस किए थे, I hope आपको याद होंगे।
किस देश द्वारा अरब सागर में समुद्री साझेदारी अभ्यास एम पी एक्स का आयोजन किया गया? तो ये भारत और फ्रांस के मध्य किया गया। नाइट फ्रैंक की वेल्थ रिपोर्ट 2023 में सर्वाधिक महंगा शहर कौन सा है? तो वो शहर है मोनाको। दुनिया का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सा बन चुका है? तो इसके पहले गोरखपुर आता था, बट अब जो नंबर वन पे है सबसे बड़ा रेलवे प्लेटफॉर्म वो है सिद्ध रुद्रा स्वामी रेलवे स्टेशन। ये कहाँ पर स्थित है? हुबली, कर्नाटका, जो वेस्टर्न रेलवे जोन है उसके अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ा था हमने कि बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग कैटेगरी का ऑस्कर पुरस्कार 2023 में किसे प्रदान किया गया? तो ये है आर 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 मूवी का सॉन्ग नाटू नाटू। तो ये ऑस्कर से रिलेटेड फैक्ट हमने डिस्कस कर लिए थे। भारत का पहला जियोलॉजिकल पार्क कहाँ पर बनने वाला है? तो ये मध्य प्रदेश की संस्कारधानी के नाम से प्रचलित शहर जबलपुर के लमेटा घाट में बनने वाला है। और यहाँ पर कितना पैसे में ये बनेगा? तो 35 करोड़ रुपए में इसको मना बनाया जाएगा। इन्फ्लुएंजा का सीजनल वायरस कौन सा है? एच थ्री एन टू। और इसमें हाल ही में कहाँ पर इस वायरस के कारण मौत हुई है? तो कर्नाटक और हरियाणा में। ये H three N two virus आपको याद रखना है, सर्दी जुकाम वाला वायरस है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण करंट अफेयर के क्वेश्चन थे, कल का करंट अफेयर और आज का करंट अफेयर। आज आज सुबह नौ बजे रोजगार निर्माण का पार्ट नंबर 22 सीरीज अपलोड हुआ है, आप वो वीडियो जरूर देखें। MP patwari exam, MPPSC exam और बाकी जो एमपी के एग्ज़ाम है सभी के लिए वो रोज़गार और निर्माण की सीरीज़ काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर आपको ये मेरा एफर्ट्स अच्छा लग रहा है तो आप अपने वीडियो आप इस लिंक को अपने दोस्तों तक अधिक से अधिक शेयर करें। Thank you so much. पढ़ते रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, जय भारत।